हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल वी डबल आई सी में और मैं अमित कुमार सोनी हार्दिक हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, लेटेस्ट अपडेट्स आ रही हैं डेली शिक्षा विभाग से रिलेटेड और भी अन्य समाचारों से संबंधित, जो कि मध्य प्रदेश के युवाओं के लिए जानना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों, ऐसी ही इंपॉर्टेंट जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, शेयर करें वीडियो को और पसंद आता है तो लाइक करें। दोस्तों, जहां पर एक और कोरोना काल में मोदी जी ने ताली और थाली बजवाई और अपनी मन की बात कही और उसके बाद में वो चले गए हिमालय पर्वत की कंदराओं में भजन करने के लिए, तपस्या करने के लिए। लेकिन दूसरी तरफ अभी भी शिवराज सिंह चौहान मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री राजनीति की पिच पर बैटिंग करते हुए दिखाई दे रहे हैं और लगातार चौके और छक्कों की बरसात की जा रही है। और दोस्तों, चौके और छक्के मात्र जुमलेबाजी के नाम से शिवराज सिंह चौहान जी मध्य प्रदेश के युवाओं और उसकी जनता के साथ मात्र एक छलावा कर रहे हैं। अभी हाल ही में दोस्तों एक और बड़ा वाला जुमला देखने को आया है और वो है रोजगार मेला। हर जिले में दोस्तों रोजगार मेले का आयोजन किया जा रहा है और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने घोषणा की है कि अब रोजगार मेला लगा करके मध्य प्रदेश के सभी बेरोजगारों को रोजगार दिया जाएगा। तो दोस्तों, ये एक और जबरदस्त जुमला है जो कि किसी के भी गले उतरता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है और इसी की पोल खोलता हुआ एक जबरदस्त सर्वे जिसमें कि पूरी भयावह स्थिति दर्ज की है मध्य प्रदेश में बेरोजगारी की, चाहे वो पुलिस विभाग हो, चाहे वो शिक्षा विभाग हो, चाहे सहकारिता विभाग हो, चाहे कोई सा भी विभाग हो, हर विभाग में वैकेंसी आई है, निकली है, किसी में एग्जाम हुआ है, किसी में नहीं हुआ है और किसी में आगे होने वाला है या किसी में आगे नहीं होने वाला है, लेकिन नियुक्ति नहीं मिली है तीन सालों से। तो आइए दोस्तों, उसी के बारे में आज हम डिटेल में थोड़ी चर्चा करेंगे कि क्या कंडीशन है मध्य प्रदेश के बेरोजगारों की और क्या दर्ज हुआ है रोजगार कार्यालय के पंजीयन पर, उसके पोर्टल पर। तो दोस्तों, बिल्कुल ये जानना सभी लोगों के जरूरी है और आंखें खोलने वाली न्यूज है, जिससे कि जो मध्य प्रदेश के युवा है, मध्य प्रदेश की जो जनता है, वो समझ सके कि हमारे साथ कितना बड़ा धोखा किया जा रहा है और मात्र चौके और छक्कों की बरसात की जा रही है, जहां पर कि बेरोजगार युवा, शिक्षित युवा बाउंड्री के उस पार खड़ा हुआ है, जहां से वह ना तो चौका रोक सकता है और ना ही छक्का, और केवल सुन सकता है तो एकमात्र जुमलेबाजी मामा जी शिवराज की। तो आइए दोस्तों, एक एस्टिमेट है, एक आकलन है जो कि बहुत ही आंखें खोलने वाला है और वाकई में दिल दहलाने वाला, साथ ही भयावह है। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं आगे क्या है इसमें। देखिए दोस्तों, ये आपके सामने एक पेपर की कटिंग है और बिल्कुल लेटेस्ट अपडेट है चौबीस दो दो हज़ार इक्कीस की, जिसमें एक सर्वे किया गया है और इसमें जो हेडिंग है वो है बेरोजगारों की कतार में पैंतीस लाख नब्बे हजार पद खाली, ना भर्ती ना परीक्षा। और दोस्तों, इसमें साथ ही दिया हुआ है कि पुलिस भर्ती, शिक्षक भर्ती सभी में काफी संख्या में पद खाली हैं, लेकिन भर्ती की प्रक्रिया कहीं पर भी पूरी नहीं की जा रही है। तो आइए दोस्तों, जानते हैं इसके अंदर थोड़ी डिटेल में कि क्या है इसमें और किस प्रकार से इस एस्टिमेशन को, इस सर्वे को बताया गया है और कितनी सच्चाई है इसमें। तो आइए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं।
देखिए दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि सिर्फ कागज बनकर रह गई हैं डिग्रियां। बेरोजगारों की कतार में पैंतीस लाख नब्बे हजार पद खाली, ना भर्ती ना परीक्षा। कई सारे आंदोलन किए गए, कई सारे ज्ञापन दिए गए और कितनी ही मेहनत की गई, कितनी ही पढ़ाई की गई इस उम्मीद के सहारे कि आखिर एक ना एक दिन तो भर्तियां आएंगी और रोजगार मिलेगा। लेकिन दोस्तों, इस प्रशासन के आगे सब कुछ फेल हो चुका है। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं। दोस्तों इसमें आगे है कि प्रदेश में बेरोजगारी बरकरार है। सरकारी विभागों में नियुक्ति और भर्ती को लेकर खींचतान की स्थिति बनी हुई है और नब्बे हजार से अधिक पद इसमें खाली हैं और बहुत से विभाग तो ऐसे हैं जहां पर चयन हो चुका है लेकिन उम्मीदवारों को नियुक्ति पत्र भी नहीं दिए जा चुके हैं। और इसका एक सबसे सटीक उदाहरण है जो शिक्षक भर्ती परीक्षा वर्ग एक दो के में पात्र और चयनित हो चुके परीक्षार्थी। और दोस्तों हालत ये हो चुकी है कि अब रोजगार पोर्टल भी शर्मा जाए, ऐसी स्थिति है कि 35 लाख बेरोजगार रजिस्टर्ड हैं, उनमें 90% तो माल मूल निवासी हैं मध्य प्रदेश के। और दोस्तों ये आंकड़ा तो सरकारी पोस्ट पोर्टल पर है, लेकिन एक्चुअल में बेरोजगारों की संख्या इससे भी बहुत अधिक है। स्थिति सुधारने के लिए रोजगार बोर्ड बनाया गया, लेकिन 2018 में वह भी खत्म हो गया। टोटल बेरोजगारों की संख्या निकल करके आ रही है डेढ़ करोड़ और तीन साल से कोई भी बड़ी भर्ती परीक्षा ही नहीं हुई है। दोस्तों मेले तो लगते हैं लेकिन नहीं मिलता रोजगार। जैसा कि मैंने बताया कि मध्य प्रदेश में अब जो हर जिलेवार मेले का आयोजन किया जा रहा है, अभी हाल ही में गोविंदपुरा में मेले का आयोजन किया गया और काफ़ी सारी कंपनियां वहां पर आई, बीस से अधिक, कई इंटरव्यू भी लिए गए, लेकिन हो क्या रहा है कि कुछ एजेंसी का चयन कर नहीं पा रहे हैं और कुछ जो है काउंसलिंग में बाहर हुए जा रहे हैं, कुछ ओवर एज हो चुके हैं तो कंपनियां नहीं ले रही हैं, ऐसी कई सारी समस्याएं आ रही हैं। तो ये भी मात्र एक जुमला ही साबित होने जा रहा है। अब दोस्तों ये देखो आप कि जो विभाग हैं और उसमें कौन-कौन सी पोस्ट हैं और रिक्त पद कितने हैं और वो अब इस समय किस कंडीशन में है उसके बारे में बात की है। तो सबसे पहला नाम है school शिक्षा विभाग और सबसे अधिक पोस्ट है इसकी तीस हजार। अब इसमें क्या हुआ है कि परीक्षा ली, काउंसलिंग नहीं की गई, नियुक्ति नहीं दी गई, ठीक है। उसके बाद में पुलिस महकमा में आरक्षक के नौ हजार पद, आरक्षक का मामला आयु सीमा के कारण लटका। स्वास्थ्य विभाग, इसमें एएनएम की भर्ती नौ हजार पांच सौ पद, भर्ती पर विचार किया जा रहा है। उसके बाद है राजस्व विभाग, जिसके अंतर्गत पटवारी व अन्य पद आते हैं और इसमें पदों की संख्या है नौ हजार पांच सौ तीस, इसकी भर्ती प्रक्रिया चल रही है। उसके बाद अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति विभाग, जिसमें कि तृतीय और चतुर्थ श्रेणी के कर्मचारियों की नियुक्ति होना थी और उसके पदों की संख्या थी चार हजार एक सौ अस्सी, लेकिन बजट की कमी का बहाना बना करके रोक दिया गया है। महिला एवं बाल विकास है ना, इसमें परियोजना समन्वयक के पद पर एक हजार पोस्ट की भर्ती होना थी, एजेंसी का चयन ही नहीं कर पा रहे हैं कि किस प्रकार की एजेंसी में जाना चाहेंगे, करना चाहेंगे। तो इस प्रकार की स्थिति है कि फाइनली स्थिति ये है कि नियुक्ति नहीं दी गई है, रोजगार नहीं मिला है।
अब देखो दोस्तों, अब आगे जो है इन्होंने school शिक्षा विभाग और पुलिस विभाग की बात की है। तो सबसे पहले school शिक्षा विभाग देख ले कि सत्तर हजार पद खाली हैं। सबसे ज्यादा रिक्त पद school शिक्षा विभाग में है। यहाँ वर्ग एक और दो के तीस हजार रिक्त पदों के लिए तीन साल पहले परीक्षा हुई थी। अभ्यर्थी नियुक्ति के लिए भटक रहे हैं, जिलों में आंदोलन कर चुके हैं, है ना। इसी तरह वर्ग तीन के फॉर्म भरवा लिए हैं दोस्तों, हमको मालूम है कि लगभग छह लाख फॉर्म भरा भरे हैं वहां पर वर्ग तीन के। तारीखें आगे बढ़ जाती हैं, चार बार स्थगित हो चुकी है। जानकारी के मुताबिक school शिक्षा में ही सत्तर हजार पद खाली हैं, पूरे पदों पर नियुक्ति नहीं की जा रही। जबकि बात की जा रही है सीएम राइज school की, उत्कृष्ट school की और शिक्षा की व्यवस्था को उच्च स्तर पर ले जाने की, लेकिन कुछ भी नहीं हो रहा है। चलिए पुलिस की बात कर लें तो तीन साल से भर्ती नहीं की गई है। पदों के लिए आयु सीमा तैंतीस वर्ष तय की गई थी, लेकिन तीन साल हो गए हैं और भर्ती प्रक्रिया अभी भी ठंडे बस्ते में ही पड़ी हुई है। चलिए दोस्तों, उसके बाद है कौशल विकास विभाग। यहां इंटरव्यू तक हो गए, नियुक्ति नहीं दी। 2018 में डिस्ट्रिक्ट फैसिलिटेटर के पद पर भर्ती के लिए विज्ञापन निकाला था, उम्मीदवारों का चयन हो गया, 2019 में इंटरव्यू हो गया, वेरिफिकेशन हो गया, लेकिन नियुक्ति अभी तक नहीं दी। इसमें 102 अभ्यर्थी चयनित हुए थे। चयनित अभ्यर्थियों ने बताया कि कई बार विभाग में संपर्क किया गया, लेकिन ये कहा गया कि अभी प्रक्रिया चल रही है। अब एक चयनित अभ्यर्थी हैं कोई नीरज वर्मा, उन्होंने बताया कि इसमें मैनेजमेंट और इंजीनियर से जुड़े छात्रों का चयन हुआ था, लेकिन कोई जानकारी नहीं दी जा रही है कि कब नियुक्ति करेंगे, कब लेटर जारी होगा और कब हमको नौकरी मिलेगी, है ना। इस प्रकार से जो ये भी बिल्कुल ठंडे बस्ते में पड़ा हुआ है इस विभाग का काम भी। अब देखिए दोस्तों, अगला आता है राजस्व विभाग। यहाँ वेटिंग वालों को मौका नहीं मिला। 2017 में पटवारी व अन्य 9235 पदों के लिए भर्ती निकली थी। दोस्तों काफी लंबा चला था ये एग्जाम, याद हो तो, कि पीवी ने मार्च 2018 में परिणाम घोषित किया था। उसके बाद जो है नियुक्तियां तो दे, दे दी जिनको कि क्लियर हो गए थे, लेकिन बाद में बैटिंग में 1200 उम्मीदवार थे और काफी लोग जो है और अदर एग्जाम में पास होने के बाद पोस्ट खाली रह गई थी, लेकिन बैटिंग के 1300 पद रिक्त होने के बाद भी कोई मौका उनको नहीं दिया जा रहा है। तो विभाग के प्रमुख सचिव मनीष रस्तोगी कहते हैं कि 1000 पद नहीं थे, करीब 250 पद ही थे, अनुकंपा नियुक्ति भी दी गई थी, इसकी वैलिडिटी समाप्त हो गई है। तो उन्होंने ये कहकर अपना पल्ला झाड़ लिया कि पद जो है 250 ही थे, आप लोगों को गलत जानकारी है। तो ऐसा करके उन्होंने पल्ला झाड़ लिया कि भाई इसमें क्या सच्चाई है, अब ये तो वही जाने। उसके बाद निजी कंपनियों में भी नहीं दिला पाए नौकरी। 2016 में सरकार ने निजी कंपनियों में नौकरी या रोजगार दिलाने मध्य प्रदेश रोजगार बोर्ड का गठन किया, लेकिन वो भी फेल हो गया और 2018 में खत्म हो गया। तत्कालीन अध्यक्ष थे जो वहां के हेमंत देशमुख, उन्होंने कहा कि ग्लोबल स्किल समिट और रोजगार मेले लगाए, दावा किया कि एक लाख लोगों को उत्पादन और सर्विस सेक्टर में नौकरी मिली है, पर हकीकत में इन्हें इंटेंट ऑफ लेटर ही दिए गए थे, नौकरी वगैरह नहीं दी गई थी कि भाई आप आ जाना, कर लेना, इतनी ट्रेनिंग कर देंगे, ऐसा हो जाएगा, बाकी इनको सर्विस नहीं दी गई। दोस्तों इतनी भयावह और दर्दनाक स्थिति होने के बाद भी सरकार का जो कॉन्फिडेंस है वो सातवें आसमान पर है। इंदर सिंह जी परमार सामान्य प्रशासन विभाग राज्य मंत्री ये कहते हैं कि दो साल पहले सरकारी विभागों में नियुक्तियां अटक गईं और, और अब एक बार फिर से भर्तियां की जा रही हैं। कुछ परीक्षाओं को तकनीकी कारण से और कुछ में उम्मीदवारों की मांग देखते हुए देरी हुई है। हमारी पूरी कोशिश है कि समय पर भर्ती हो और लोगों को रोजगार मिले, ऐसा कहना है इंदर सिंह परमार जी का। दोस्तों सही है, उन्होंने कुछ भर्तियां जो है कोर्ट केसेस में उलझा दी हैं और कुछ जो है टेक्निकल कारणों से उलझा दी हैं, तो ये सब उलझी पड़ी हुई हैं। तो दोस्तों कोई सा भी विभाग ऐसा नहीं है जहां पर कि ये भर्तियां उलझी हुई नहीं हो, चाहे आप पुलिस विभाग लो, चाहे शिक्षा विभाग लो, चाहे राजस्व विभाग हो, चाहे कौशल विभाग हो, चाहे सहकारिता विभाग हो, हर विभाग में पदों की संख्या है, रिक्त पद खाली हैं और काफी कुछ प्रोसेस आप भी आगे की जा चुकी है, लेकिन नहीं दी गई है तो एकमात्र नियुक्ति और उसको जॉब नहीं दिया गया है। पर दोस्तों इतनी भी खराब स्थिति हो, मामा जी को उससे कोई लेना देना नहीं है, उन्होंने उनको तो क्रिकेट खेलना है और बैटिंग की पिच पर चौके और छक्के मार करके जुमलेबाजी से और लोगों का मन मोहना है और अपने वोट बैंक को इकट्ठा करके चुनाव जीतना है और अपनी राजपाट और सत्ता को संभाल करके बचा के रखना है। तो दोस्तों ये एक आंखें खोलने वाला एक आकलन था, एक सर्वे था जो कि मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद, जय हिंद।